हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम Jagdeep है और इस वीडियो सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं इनडिफरेंस कर्व एनालिसिस की। पिछले वीडियो में हमने budget line की डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन स्टडी की थी। इस वीडियो में हम बात करेंगे budget line में शिफ्ट किन किन रीजंस की वजह से हो सकता है। ठीक है बच्चों? बच्चों अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि जैसे ही ये वीडियो सीरीज़ ख़त्म होंगी मैं अपने Facebook पेज पर नोट्स और क्विजेस रिलीज़ करूँगी जो आप डेफिनेटली मिस नहीं करना चाहोगे। जिन बच्चों को लॉन्ग वीडियोस से पढ़ने में दिक्कत होती है वो मेरे INSTAGRAM चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे आप मेरे रील्स के थ्रू कंसेप्चुअल नॉलेज ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो बढ़ते हैं लेक्चर में। तो जैसे कि मैंने आपसे पहले बताया, हम बात कर रहे हैं shifts in budget line. ठीक है, जिन भी बच्चों को budget line का एबीसी भी नहीं पता, वो पहले budget line क्या होता है, उसकी डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन कैसी की जाती है, budget line की इक्वेशन क्या है, पहले ये स्टडी करें। मेरे पिछले वीडियोस देख लें, लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और तब ही इस वीडियो पर आएँ, नहीं तो इस वीडियो में जो भी मैं पढ़ा रही हूँ वो आपके समझ में नहीं आएगा। ठीक है, अब जब हम बात करते हैं budget line के शिफ्ट्स की, तो budget line के शिफ्ट होने में दो मेजर रीजंस हैं। कौन-कौन से? एक तो प्राइसेस हैं कमोडिटीज़ की, और एक है changes in income of the consumer, यानी कि कंज्यूमर की जो इनकम है अगर उसमें इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो रहा है तो budget line चेंज होगी या शिफ्ट होगी। ठीक, जब हम बात करते हैं प्राइसेस ऑफ गुड्स के बारे में, तो या तो कंज्यूमर सिर्फ एक ही कमोडिटी की प्राइस चेंज ऑब्जर्व कर रहा है मार्केट में और अपना बिहेवियर उस हिसाब से ऑल्टर कर रहा है, दैट इज़ या तो प्राइस चेंज हो रही है गुड एक्स की या गुड वाई की या दोनों ही कमोडिटीज़ की साइमल्टेनियसली। अब हम जिन कमोडिटीज़ के बारे में पूरे इस सीरीज़ में बात करते आ रहे हैं, हम उन्हीं कमोडिटीज़ का रेफरेंस यहाँ पे भी लेंगे। तो कमोडिटी वाई हमारे पिछले कुछ वीडियोस में, पिछले कुछ लेक्चर्स में रही है चॉकलेट्स, तो हम यहाँ चॉकलेट्स लिख देते हैं। एंड कमोडिटी एक्स रही है पिज़्ज़ा स्लाइसेस। ठीक है, तो इसको भी हम लिख देते हैं पिज़्ज़ा स्लाइसेस। तो पहला जो केस है वो है changes in price of good X, in our case pizza slices. ठीक है, सो जब पिज़्ज़ा स्लाइस की प्राइस कम होती है तो एक कंज्यूमर थोड़ा रिच फील करता है, थोड़ा अच्छा फील करता है, उसकी रियल इनकम इंक्रीज होती है, इसीलिए उसकी क्वांटिटी ऑफ कमोडिटी एक्स, हमारे केस में पिज़्ज़ा स्लाइसेस जो है वो बढ़ जाएगी। वो ज़्यादा पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम करेगा जब पिज़्ज़ा स्लाइसेस की प्राइस कम होती है। उसी तरह से जब पिज़्ज़ा स्लाइसेस की प्राइसेस बढ़ जाती हैं, इंक्रीज़ होती हैं, यानी कि पिज़्ज़ा स्लाइसेस अब पहले के कंपैरिजन में महँगे हो गए हैं, तो कंज्यूमर की जो क्वांटिटी है पिज़्ज़ा स्लाइसेस की वो कम हो जाएगी, यानी कि अब वो कम पिज़्ज़ा स्लाइसेस खाएगा। ठीक है, अब इसी चीज़ को हम डायग्रामेटिकली किस तरह से दिखाएंगे, कुछ ऐसे। तो इस डायग्राम में हमारे पास दोबारा से वाई एक्सिस पे चॉकलेट्स हैं, एक्स एक्सिस पे पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं, और ये जो लाइन है ए बी, ये हमारी budget line है। Budget line क्या होती है यहाँ पे मैं डिस्क्राइब नहीं करूँगी। अब हमने क्या पढ़ा कि भाई कंज्यूमर क्या ऑब्जर्व कर रहा है मार्केट में, पिज़्ज़ा स्लाइसेस की प्राइस कम हो गई है ना। तो जब पिज़्ज़ा स्लाइसेस की प्राइस गिर जाती है तो कंज्यूमर उसे ज़्यादा कंज्यूम कर पाएगा, है ना। अब एक्स एक्सिस पे अगर यहाँ पे कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है और अब प्राइस कम होने की वजह से जब कंज्यूमर ज़्यादा कंज्यूम करेगा तो उसकी क्वांटिटी बढ़ेगी, यानी कि इस तरफ को वो चलेगा, है ना, पॉइंट बी से आगे बढ़ेगा। पर वाई में तो कोई चेंजेस नहीं हुए, चॉकलेट के प्राइसेस में तो कोई चेंजेस नहीं हुए। तो जब हम यहाँ पे इस चीज़ को डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करेंगे तो किस तरह से करेंगे, हमारी जो budget line है ये आगे की तरफ सरक जाएगी। किस तरह से, इस तरह से। तो ये हमारी नई budget line A B one, और यहाँ पे हमारी budget line right words shift हुई है या राइट वर्ड्स पिवियट हुई है। तो जैसे ही पिज़्ज़ा स्लाइसेस की प्राइसेस कम हुई, क्वांटिटी ऑफ पिज़्ज़ा स्लाइसेस बढ़ गया, जो कि budget line में इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे budget line क्या हुई है, राइट की तरफ मूव हुई है। पूरी राइट मूव हो गई है? नहीं, पूरी राइट मूव नहीं हुई है, यहाँ पे कोई चेंज नहीं है, सिर्फ इस एरिया में चेंज है। क्या हुआ है budget line को, it has moved to the right. कहाँ पे, एक्स एक्सिस पे। ठीक है, अब हम बात करते हैं अगर प्राइस ऑफ पिज़्ज़ा स्लाइसेस बढ़ जाए, है ना। सो प्राइस पिज़्ज़ा स्लाइसेस की अगर बढ़ जाती है तो कंज्यूमर का बजट कंस्ट्रेन हो जाएगा, उसका, उसका बजट टाइट हो जाएगा और वो पिज़्ज़ा स्लाइसेस की क्वांटिटी कम कर देगा, है ना। एक्स एक्सिस पे अगर वो पिज़्ज़ा स्लाइसेस कम खा रहा है, पॉइंट बी से अगर वो कम कर रहा है तो इस तरफ को चलेगा। ठीक, तो budget line किस तरह से चेंज होगी, इस तरह से। अब ये बन गई हमारी ए बी टू और ये budget line जो है किस तरफ को मूव हुई है? Leftward, leftward on the X axis, ठीक है। तो जब भी एक्स एक्सिस की कमोडिटी जो है, जो भी वहाँ पे लिस्टेड है, हमारे एग्जाम्पल में पिज़्ज़ा स्लाइसेस है, आपके स्कूल के एग्जाम्पल में या कॉलेज के एग्जाम्पल में गुड एक्स हो सकता है या कोई भी एक्स वाई जेड कमोडिटी हो सकती है। तो अगर उस कमोडिटी की प्राइस कम होती है तो budget line राइटवर्ड मूव करेगा एक्स एक्सिस पे, और अगर उस कमोडिटी की प्राइसेस बढ़ जाती हैं तो budget line लेफ्टवर्ड मूव करेगा एक्स एक्सिस पे without any changes on the Y axis, ठीक है। अब हम देखते हैं अगर कमोडिटी जो वाई एक्सिस पे लिस्टेड है अगर उसकी प्राइस चेंज होती है तो क्या होता है। सो, अब हम बात कर रहे हैं केस नंबर टू की। Change in the price of good Y, हमारे केस में थी ये चॉकलेट, ठीक है। So if prices of chocolate rises, consumer क्या करेगा? चॉकलेट्स की क्वांटिटी कम खाएगा। उसी तरह से अगर चॉकलेट्स की प्राइस कम हो जाती है तो अब कंज्यूमर ज़्यादा डिमांड करेगा चॉकलेट्स को, तो क्वांटिटी ऑफ चॉकलेट्स बढ़ जाएगी। डायग्रामेटिकली ये किस तरह से दिखेगा? सो ये बन गए हमारे एक्स एंड वाई एक्सिस। इनकी लेबलिंग कर दें। एग्जाम में अगर आपने अपने डायग्राम्स की लेबलिंग नहीं की तो आपको उनके कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो ये हो गई चॉकलेट, ये हो गया पिज़्ज़ा स्लाइस एंड ये हो गई हमारी इनिशियल budget line, ठीक है। अब पहला जो सिनेरियो है वो क्या था? प्राइस ऑफ चॉकलेट। क्या करनी है हमने? चॉकलेट की प्राइस बढ़ानी है एंड उसकी वजह से कंज्यूमर क्या करेगा? चॉकलेट की कंजम्पशन को घटा देगा। डायग्राम पे अगर हम बात करें तो यहाँ से ऊपर जाएंगे तो इंक्रीज होता है, है ना। तो अगर डिक्रीज हो रहा है तो कुछ इस तरीके का मूवमेंट दिखेगा, यानी कि budget line कुछ इस तरीके की दिखेगी। अब इसे हम नाम देते हैं A one B. A one B में क्या हुआ है? budget line क्या हो गई है? नीचे की तरफ मूव हो गई है, है ना। सो, यहाँ पे क्या हो रहा है? budget line क्या हो गई है? मूव्ड डाउनवर्ड्स।
कहाँ पे? वाई एक्सिस पे। क्यों डाउनवर्ड मूव हुई है? क्योंकि प्राइस ऑफ चॉकलेट्स या कमोडिटी वाई इंक्रीज्ड। ठीक है, अब दूसरा सिनेरियो भी देख लेते हैं। प्राइस ऑफ चॉकलेट कम हो गई, अब कंज्यूमर क्या करेगा? ज़्यादा डिमांड करेगा, ज़्यादा खाएगा, है ना। सो चॉकलेट अब वो ज़्यादा खा रहा है। अब वो कैसे दिखेगा? वाई एक्सिस पे हमने ऊपर जाना होगा क्योंकि अब वो ज़्यादा खाएगा। पॉइंट ए से अब वो ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है, है ना। सो budget line कुछ इस तरीके से दिखेगी। इसको हम नाम दे देते हैं ए टू। यहाँ पे budget line क्या हुई है? मूव्ड अपवर्ड्स। क्यों मूव अपवर्ड हुई है? लिख दूँ, मूव्ड अपवर्ड्स। कहाँ पे? वाई एक्सिस पे। क्यों अपवर्ड मूव हुई है? क्योंकि प्राइस ऑफ चॉकलेट्स गिर गए। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं सिनेरियो नंबर थ्री की। सिनेरियो नंबर थ्री क्या बता रहा था कि भाई दोनों कमोडिटीज़ की प्राइसेस में एक साथ चेंज हो रहा है, है ना। So changes in prices of both the goods. अब जनरली ये जो चेंज है ये प्रपोर्शनेट चेंज होगा। प्रपोर्शनेट चेंज का मतलब क्या है? अगर एक कमोडिटी की प्राइस एक सर्टेन परसेंटेज से इंक्रीज हो रही है तो दूसरी कमोडिटी की प्राइस भी उतने ही परसेंटेज से इंक्रीज होगी। ठीक है, सो मान लो if price of chocolate increases by ten percent, then यहाँ पे प्राइस ऑफ पिज़्ज़ा स्लाइसेस भी इंक्रीज करेगी बाय टेन परसेंट। अब क्योंकि प्राइस इंक्रीज हो रही है तो क्वांटिटी का क्या होगा? क्वांटिटी ऑफ चॉकलेट कम हो जाएगी और उसी तरह से यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ पिज़्ज़ा स्लाइसेस भी कम हो जाएंगे। कितने परसेंट से? टेन परसेंट से। ठीक है, क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे प्रोपोर्शनेट चेंज हो रहा है। ठीक है, डायग्रामेटिकली देख लें ये कैसा दिखेगा। सो ये हमारे एक्स एंड वाई एक्सिस फिर से बन गए। लेबलिंग कर दें, चॉकलेट एंड पिज़्ज़ा स्लाइसेस, और भाई और ये हमारी initial budget line A B. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, दोनों ही कमोडिटीज़ की प्राइसेस बढ़ गई हैं टेन परसेंट से और उसी वजह से उनकी क्वांटिटीज़ में गिरावट आई है। तो इसको अब डायग्रामेटिकली हम किस तरह से डिनोट करेंगे?
कंज्यूमर क्या कर रहा है, कम खा रहा है। सो अगर पॉइंट बी से वो कम खाएगा तो किस साइड चलेगा, इस साइड, है ना। और पॉइंट ए से अगर वो कम खा रहा है तो वो इस साइड चलेगा। यानी कि हमारी जो budget line है ये पूरी की पूरी पैरेलल शिफ्ट होगी, ठीक है। तो इसको हम बना देते हैं ए वन बी वन। ये कहाँ शिफ्ट हुई है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गई है, ठीक है। सो इस केस में, इस केस में क्या हुआ है, budget line को क्या हुआ है, it shifts to the left. कैसे शिफ्ट हुई है, parallel, parallel to A B. क्यों पैरेलल शिफ्ट हुई है, क्योंकि दोनों में प्रोपोर्शनेट चेंज हुआ है क्वांटिटीज में, ठीक है। दूसरा सिनेरियो भी सेम ही होगा बट उसका इफेक्ट अलग। सेम सिनेरियो क्या है, सेम सिनेरियो ये है कि भाई अब दोनों ही कमोडिटीज़ की प्राइसेस जो हैं वो प्राइस ऑफ चॉकलेट्स कम हो गई टेन परसेंट से और उसी वजह से क्वांटिटी ऑफ चॉकलेट जो है वो बढ़ गई है टेन परसेंट से। उसी तरह से प्राइस ऑफ पिज़्ज़ा स्लाइसेस जो है वो भी कम हुआ है टेन परसेंट से और क्वांटिटी जो है पिज़्ज़ा स्लाइसेस की वो भी बढ़ गई है टेन परसेंट से। अब हम दोबारा डायग्राम देखते हैं। अगर कोई कंज्यूमर इनिशियल अमाउंट से ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है, एक्स एक्सिस पे इस तरफ चलेगा और वाई एक्सिस पे इस तरफ चलेगा। तो budget line किस तरह शिफ्ट होगी, तो ये जो budget line है ये शिफ्ट हुई है राइट साइड पे। इसको हम नाम दे देते हैं ए टू बी टू, ठीक है। इस केस में क्या हो गया है, budget line क्या हुई है, कहाँ शिफ्ट हुई है, राइटवर्ड, राइटवर्ड शिफ्ट। कैसे शिफ्ट हुई है, पैरेलल, ठीक है, पैरेलल टू ए बी। ये एरो यहाँ बना देती हूँ मैं, तो आप जब दोबारा इसे देखें तो आप इस, आपको समझ में आए कि यहाँ क्या हो रहा है, ठीक है। सो ये मेजर सिनेरियो नंबर टू है, चेंज इन इनकम। थोड़ा सा अगर लॉजिक लगाएं तो जैसे ही इनकम बढ़ती है कंज्यूमर की एबिलिटी टू स्पेंड इंक्रीज हो जाती है, यानी कि उसका जो बजट है वो भी बढ़ जाता है। उसी तरह से अगर इनकम गिरती है तो एबिलिटी टू स्पेंड जो है कम होती है और उसका बजट जो है वो गिर जाता है। डायग्रामेटिकली ये किस तरह से दिखेगा, सो ये हमारे वाई और एक्स एक्सिस दोबारा से, सो ये हमारा diagram, basic information again, Y axis पे चॉकलेट, एक्स एक्सिस पे पिज़्ज़ा स्लाइसेस और ये इनिशियल budget line है ए बी। तो जैसे ही कंज्यूमर की इनकम बढ़ती है, हमारी बजट इंक्रीज होती है, तो वो इंक्रीमेंट हम कैसे दिखाएंगे? Budget line आउटवर्ड, यानी कि budget line जो है वो राइटवर्ड शिफ्ट लेगी, ठीक है। इसे हम नाम दे देते हैं ए वन बी वन। अब ये जो सिनेरियो है ये लगभग दिखने में ऐसा ही है, पर यहाँ पर इस शिफ्ट का जो रीज़न है, इस केस में प्राइसेस था और इस केस में इनकम है, ठीक है। सो यहाँ पे budget line को क्या हुआ है, राइटवर्ड शिफ्ट हुई है। इसको मैं लिख दूँ राइटवर्ड शिफ्ट। उसी तरह से जब कंज्यूमर की इनकम कम होगी, उसका बजट भी कम होगा, और उसे हम डायग्रामेटिकली किस तरह से दिखाएंगे? डायग्रामेटिकली वो इस तरह से दिखेगा, ए बी टू। यहाँ पे budget line जो है वो लेफ्ट में शिफ्ट हुई है। इसको भी मैं थोड़ा सा इसी तरफ लिख देती हूँ, लेफ्ट वर्ड शिफ्ट। क्यों लेफ्ट वर्ड शिफ्ट? बिकॉज इनकम कम हो गई। और ये राइट वर्ड शिफ्ट क्यों हुआ? क्योंकि इनकम बढ़ गई, ठीक है बच्चों। तो ये है shifts in budget line. सारा सेगमेंट आपको बहुत अच्छे से याद रखना होगा shifts in budget line का, क्योंकि ये प्राइस इफेक्ट, सब्सटीट्यूशन इफेक्ट और इनकम इफेक्ट वाले कॉन्सेप्ट्स में बहुत ज़्यादा यूटिलाइज होते हैं, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय नाउ, टेक केयर।